क्या आप भी overthinking या नेगेटिव थिंकिंग का शिकार हैं? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं DrNamrata Srivastav, स्वागत करती हूं आप सभी का अपने चैनल में। आज मैं जिस विषय पर आपको जानकारी देने जा रही हूं, ये आजकल की एक बहुत ही कॉमन समस्या बन चुकी है। जी हाँ, चीजों के नकारात्मक पहलू को तलाशना, लगातार बातों को सोचते रहने की वजह से आजकल overthinking की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि इसके मुख्य कारण क्या होते हैं, इस चीज से, इस अप्रोच से कैसे बचा जाए और इसको ठीक करने के लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवाइयों में से एक दवा कौन सी है। पूरे वीडियो को पेशेंस के साथ प्लीज लास्ट तक देखिएगा, मेरे साथ बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सोचना एक आम मनुष्य की क्रिया है, लेकिन जब हम किसी बात को सोचते हैं और फिर उसे भूल के अपने आगे की दिनचर्या में लग जाते हैं, व्यस्त रहते हैं, तो कोई समस्या उत्पन्न नहीं होती। लेकिन अगर आप लगातार सोचने की प्रक्रिया में लगे रहते हैं, छोटी सी भी बात हुई लेकिन उसको आप मन से नहीं निकाल पा रहे हैं, या फिर जीवन में कुछ ऐसे कड़वे अनुभव हुए हैं जिनकी यादें आपके दिमाग में घर कर गई हैं, वो यादें आपका पीछा नहीं छोड़ती और आज वर्तमान में आप उसकी वजह से नेगेटिव थिंकिंग यानी नकारात्मक पहलू को ही दिखाई देता है, तो इसे कहते हैं नेगेटिव थिंकिंग या overthinking की प्रॉब्लम। हालांकि देखा जाए तो ये कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है, लेकिन लगातार मेंटल बैकग्राउंड पे ये समस्या अगर चलती रहती है तो कुछ समय बाद ये उस व्यक्ति की आदत बन जाती है और धीरे-धीरे फिजिकल मैनिफेस्टेशन बीमारियों के रूप में होने लगते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इसके पीछे के मुख्य कारण क्या है। बहुत सारे कारणों में से एक कारण ये है कि अगर किसी व्यक्ति ने किसी दुर्घटना का सामना किया हो या किसी अपने करीबी व्यक्ति को खो दिया हो, तो वो जो नेगेटिव इम्पैक्ट उसके ब्रेन पर पड़ता है उससे एक नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट होता है और आगे आने वाली छोटी-छोटी सिचुएशंस में भी वो व्यक्ति चीज़ों के नकारात्मक पहलू की तरफ देखने लगता है। फर्ज कीजिए कि कोई व्यक्ति ऐसा है जो अपनी लाइफ में व्यस्त रहते हैं या जिन्हें समय ही नहीं मिलता फालतू सोचने का, तो वो भी इस समस्या से बचे रहते हैं। लेकिन जिनका लाइफ में कोई बहुत बड़ा कोई ऐसा काम नहीं है या फिर वो ज़्यादा व्यस्त नहीं रहते हैं, तो लगातार बैठे रहने की वजह से भी आपको चीज़ों का नकारात्मक पहलू दिखाई देता है। या जब कोई काम करता है, कोई अगला कोई व्यक्ति कुछ करता है या आप कुछ करते हैं, तो आपको लगता है कि ये काम तो हो ही नहीं सकता। एक और बहुत कॉमन चीज़ जो देखी जाती है कि जैसे वा-, व्य-, किसी व्यक्ति को कोई बहुत बुरी सूचना मिली हो, कोई ऐसा उसके साथ घटना घटी हो जिस जो उसकी बातें दिमाग में घर कर गई हो और अब वो दिमाग से निकल नहीं पा रही हो, तो ये भी नेगेटिव थिंकिंग की एक वजह बनती है। अगर कोई व्यक्ति परफेक्शनिस्ट है, यानी उसे हर चीज़ों को परफेक्ट वे में करना पसंद है, तो भी वो व्यक्ति हर छोटी-छोटी चीज़ में कमी निकालने लगते हैं और उन्हें अपने साथ-साथ दूसरों के अंदर भी बहुत ज़्यादा कमियां दिखाई देती हैं। अगर किसी व्यक्ति को लगातार कोसा जाता है या फिर उन्हें लगातार कंपैरिजन किया जाता है, स्टूडेंट्स में ऐसा देखने को मिलता है कि कई बार नकारात्मक माता-पिता अपने बच्चों पर अपनी असफलताओं को इम्पैक्ट करते हैं या फिर उन्हें इससे इम्प्लीमेंट करते हैं कि हमारे साथ अगर कुछ गलत हुआ है तो वो गलत आपके साथ भी होगा। ऐसा करते करते धीरे धीरे बचपन ऐसा बीतता है, ट्रोमैटिक ऐसा बचपन बीतता है कि जब ऐसा व्यक्ति बड़ा होता है तो उसे चीज़ों के नकारात्मक पहलू की पहले ध्यान जाती है और बाद में वो चीज़ें पॉजिटिव दिखाई देती हैं। इन सारी समस्याओं से क्या उत्पन्न होता है? स्ट्रेस और एंजाइटी। जब भी किसी काम को आप करने चलते हैं तो पहले ही आपको एंजाइटी होने लगती है कि ये काम मुझसे नहीं हो पाएगा, या फिर बहुत ज़्यादा घबराहट होने लगती है। कभी-कभार तो आप लोगों के बीच में ऐसा महसूस करते हैं कि जैसे मैं बिल्कुल अकेला सा हूँ, मुझसे कोई बात करने वाला नहीं है, या मैं वर्थलेस हूँ। ये वर्थलेस फीलिंग जो होती है सबसे बड़ा इम्पैक्ट डालती है जब आप नकारात्मक थिंकिंग का शिकार होते हैं। कभी-कभी सीवियर कंडीशन में वह व्यक्ति डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। तो दोस्तों, इन सारी चीज़ों का हल क्या है? तो देखिए, अगर ये समस्या किसी के व्यक्ति के साथ हो रही है तो उसे अपनी समस्या को अपने मन में ना रखते हुए किसी जिम्मेदार व्यक्ति से, चाहे वो आपके डॉक्टर हो, घर के कोई ऐसे बड़े बुजुर्ग हों या आपके कोई फ्रेंड हो जो आपकी बातों को ध्यान से सुने। सुनने के बाद जब वो एनालाइज करते हैं और इस चीज़ से आपको अवगत कराते हैं कि नहीं, आप ज़्यादा सोच रहे हैं, इतना सोचना सामान्य नहीं है, इससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। कई बार समस्याएं इसलिए भी बढ़ जाती हैं कि हम अपनी समस्याओं को व्यक्त नहीं कर पाते। तो एक बहुत बड़ा पॉइंट ये है कि आप अपनी समस्या को व्यक्त कीजिए और जहां तक हो सके अपने माइंड को रिलैक्स करने के लिए इस चीज़ को सोचिए कि ये चीज़ भविष्य में होने वाली है, इसका आज से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए मैं आज पर फोकस करूंगा, कल के बारे में नहीं। अब बात कर लेते हैं मेडिसिनल एस्पेक्ट की। तो होम्योपैथी में overthinking, grief, anxiety, depression से लड़ने के लिए एक बहुत कारगर मेडिसिन है और इसका नाम है इग्नेशिया अमारा। इग्नेशिया अमारा इतनी पावरफुल मेडिसिन है जो होम्योपैथी में कई तरीके के मेंटल सिम्टम्स को बहुत ही इफेक्टिवली ट्रीट करती है। अगर मैं एक वर्ड में आपको इग्नेशिया अमारा का जिस्ट देना चाहूँ तो मैं ये कहूँगी it is the most moody person of the materia medica. यानी ये सारे जितनी मटेरिया मेडिका में मेडिसिन्स हैं उन सब की जो मेंटालिटी को अगर ध्यान दिया जाए तो इग्नेशिया एक ऐसा व्यक्ति है जो बहुत मूडी नेचर का है, कुछ भी उसका फिक्स नहीं है, लॉट ऑफ इनकम्पैटिबिलिटीज या कॉन्ट्रडिक्शंस है। अभी एक पल वो हंस रहे थे, दूसरे ही पल वो रोने भी लगते हैं। अभी बहुत ज़्यादा उत्साहित होकर बात कर रहे थे, तब दूसरे ही पल वो उदास हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं। इग्नेशिया की जो पिक्चर दिखाई देती है पेशेंट्स के अंदर, वो ऐसे ही नहीं डेवलप होती है। इग्नेशिया के पीछे होता है दुख भरा इतिहास। अगर कोई व्यक्ति अपने जीवन में किसी दुख का सामना किया, फर्ज कीजिए कोई उनका जो नज़दीकी है वो बिछड़ गया, या जिससे वो प्रेम करते हैं उसने उसको धोखा दे दिया, या फिर मान लीजिए कोई दुर्घटना हो गई, तो वो चीज़ें उनके माइंड में बैठ जाती हैं एक साइलेंट ग्रीफ बनकर। उस वक्त तो वो कुछ नहीं कह पाते हैं, लेकिन धीरे धीरे करके ये साइलेंट ग्रीफ कॉन्सेंट्रेट होती जाती है, उसके अंदर जमा होती जाती है कड़वाहट, और इसी कड़वाहट से जन्म लेता है इग्नेशिया का पेशेंट। इग्नेशिया का जो माइंड होता है वो यही होता है कि उनके अंदर एक दुख भरा होता है, जिसकी वजह से उनका जो प्रेजेंट होता है वो बहुत ही ज़्यादा एंग्जाइटी वाला हो जाता है। इग्नेशिया के पेशेंट को लोगों के साथ बैठना पसंद नहीं होता है और वो अकेले में रहना, एकांत में रहना पसंद करते हैं। अगर कोई व्यक्ति उनको समझाना चाहता है कि नहीं आप इस चीज़ को ऐसे करें या ये चीज़ आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, वो तुरंत नाराज़ हो जाते हैं। यानी they are over sensitive in all the impression. उन्हें अगर छुआ जाए तो भी वो नाराज़ हो जाते हैं, उन्हें अगर समझाया जाए तो भी नाराज़ हो जाते हैं। मोस्ट क्वारलसम अगर नेचर कहा जाए इग्नेशिया का, अगर समझाने के तौर पर, तो वो उनका देखने को मिलता है। इग्नेशिया के जो पेशेंट्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा मूडी नेचर के होते हैं, कभी बहुत ही ज़्यादा गुस्सा में हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा चिल्लाने लगते हैं, क्वारलसम नेचर के होते हैं और दूसरे ही पल वो हंसने और मुस्कुराने भी लगते हैं। और इसके साथ ही साथ इतने सारे मेंटल सिम्टम्स को झेलते झेलते कहीं ना कहीं उनका फिजिकल जो एस्पेक्ट है वो पेट के ऊपर दिखाई देने लगता है। पेट संबंधी कई सारे सिम्टम्स जैसे कि कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, पेट में दर्द होना या तमाम समस्याएं जो हैं वो सामने आने लगती हैं। बात की जाए अगर इसकी पोटेंसी की, जो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती हैं तो वो है 30, 201 M. As a doctor मैं आपको यहाँ जानकारी देना चाहूँगी और आपकी सेहत के लिए मैं अपनी जिम्मेदारी समझते हुए ज़रूर बताना चाहूँगी कि इन सारी पोटेंसीज में से अगर आप स्वयं से ले रहे हैं तो 30 पोटेंसी के आगे ना जाएं। हायर पोटेंसीज को किस तरीके से लेना है, एडमिनिस्टर करना है, कौन सी पोटेंसी आपके लिए ज़्यादा सूटेबल रहेगी, आपके चिकित्सक से ज़्यादा बेहतर आपके लिए कोई नहीं सोच सकता। खुद से आप लेना चाहते हैं तो आप 30 पोटेंसी की दो दो बूंद सुबह शाम ले सकते हैं। अगर सुधार आए तो आप इसे कम से कम महीना भर यानी 30 डेज तक ले सकते हैं। इसके बाद दवा में क्या परिवर्तन करना है, दवा में कोई और पोटेंसी ऐड करने की जरूरत तो नहीं है, आप अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लीजिए। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि overthinking और नेगेटिव थिंकिंग पर आधारित आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा, क्योंकि आजकल की ये एक बड़ी समस्या बन चुकी है।
स्ट्रेस और कंपटीशन भरे माहौल की वजह से। वीडियो के इस पड़ाव तक अगर आप मेरे साथ हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन को दबाइएगा एंड अधिक से अधिक संख्या में इस जनहित भरे वीडियो को शेयर कीजिएगा। फिर मिलूंगी आपसे बढ़िया सी और काम की जानकारी लेकर, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। जय हिंद।